कालिंग फॉर कालिंग फॉर कालिंग फॉर थे लाइंग पॉर थे लाइंग पॉर पॉर आज मैं जा रहा हूं रियल्मी 3 प्रो में इंस्टॉल करने लिए जो है 16 बाइ कार्थिक सारे फंक्शन काम करेंगे इवें फिंगरप्रेंट सेंसर अगर आप फर्स टाइम रॉम इंस्टॉल करने वाले हैं तो मैं आपको पता दू कि प्लीज आप जल्बाजी में कुछ भी मत करना पहले अच्छे से सारे प्रोसेस को सारे स्टेप को एक एक करके समझ लेना उसके ब में दे दूँगा पूरा स्टेप यहां पर बताए गया है वैसे बूट लोडर कैसे अनलॉक करना है कस्टम रिकवरी कैसे इंस्टॉल करना है मैं इस पर बहुत सारे वीडियो बनाएं आप मेरे पुराने वीडियो देख लो एक और चीज़ बता दूँ आपको के कस्टम र पड़ेगा आपको data format करना पड़ेगा तो कई बार बार आपको data format करना पड़ेगा इसलिए आपको एक बार description zip flash करना पड़ेगा तो मैंने अल्रडी कर लिया है इसलिए मैंने बूट किया अपने phone को recovery mode में अब मुझे कोई password इंटर करना नहीं पड़ेगा एक और चीज मैं बता दूँ वैसे हर वीडियो में मैं बता देता हूँ first time अगर आप बूट करें रिकवरी मोड में तो याद रखना आपको data format करना पड़ सकता है तो पहले आप backup ले लेना ROM और जो GApps वगएरा फ्लैश करने वाले हो उसे SD card में रखना या laptop में रखना और उसके बाद phone का पूरा backup ले लेना boot, vendor, modem, EFS, system backup ले लेना, swipe to backup और उसके बाद उस backup वाले folder को कई पर save करके रख देना इन केस अगर कुछ घडबर होता है तो restore button दबा कर उस folder को से ले करके restore कर लेना तो अब flash start करते हैं सबसे पहले हम जाएंगे वाइप में और वाइप में जाने के बाद dalvik, cache, system and data, sorry data wipe करेंगे एक चीज आपको बता देता हूँ, यहाँ पर लिखा है कि अगर आप data format करते हो यानि wipe में जाने के बाद format data, first time आपको यह करना पड़ता है तो अगर आप यह कर चुके हो तो फोन को एक बार reboot करना, reboot to recovery, reboot to recovery करने के बाद आगे का process follow करना, okay तो मैंने last time किया था, इस बार मुझे format करने की ज़रूत नहीं पड़ी, तो मैं सीधे wipe करूँगा, dalvik, cache, system, data, okay swipe to wipe, मैं install करूँगा, install, lineage 16, अब flash करेंगे, gapps, gapps अब देख लो, arm 64, 9.0 pico, मैं यहाँ पर use कर रहा हूँ, okay okay, okay guys, rom and gapps, दोनों हम flash कर चुके, अब मैं reboot करता हूँ, तो guys, यह है, linear 16, मैं सबसे पहले आपको about phone में लेकर चलता हूँ, and about phone में आप देख सकते हूँ, model number rmx1851, and android version है, 9, july का security patch मिल रहा है, आपको, काफी पूराना हो सकता है, next update के बाद आपको, latest security patch देखने को मिल जाए, gestures, और, यह, आगे आप आए वाला gesture, okay, अब मैं आपको लेकर चलता हूँ, display, style, dark, accent color, okay, double tap to wake, अभी add नहीं किया गया है, fingerprint, यह पर्फेक्ली काम कर रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो यह है, first look ROM का, मैं detail में review कर सकता हूँ, अगर आप interested हो, camera to API enabled है, hardware support level, full दिख रहा है, level 3 नहीं है, तो आप GCAMS में install कर सकते हो, मैं आपको YouTube में कुछ music प्ले करके सुना देता हूँ, अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो please like and share करना मत बुलना, और ऐसे वीडियो देखते रहने के लिए subscribe का बटन जरूर दबा देना, ताके जैसे ही वीडियो अपलोड हो, आपको notification मिल जाए, तो guys देखते रहिए iPhone Unbox, thank you very much.